अहम्या नवो बोर्खोर खुबेश्या घ्यापोन कोरिलो मैं मा कामाख्या और मा काली के चरणों में प्रणाम करता हूँ मैं स्री हरी बंदीर, स्री वासुदेव बंदीर, बिलकेश्वर मंदीर और शीव मंदीर को भी सर जुका कर नमन करता हूँ मैं आप सभी को बोहाग बिहु के हारदिक शुबकामनाई देता हूँ आज राम नव्मी का अइतिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखिर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए है और अभी कुछी मिलिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलक करके उनका जन्मोच्षव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के फीरियों के बनिदान के शिद्धी को सेलिब्रेट कर रहा है साथियों इतनी बड़े संख्या में आपकी ये उपस्तिति ये जन सहलाब महान ब्रह्म पुत्र के विस्तार से कम नहीं है और मैं तो देख रहा हूं ये पबलिक मिटिंग तीन मंजिला है एक तो लाकखों लोग मेरे सामने बैटे है दूसरे हज्जारों लोगं उदर सामने उपर बैटे हैं और तीसरे सैकडों लोगं उपर बीट पर खड़े हो गरके सभा सुन रहें याने शायद इस पहली सभा होगी जो तीन मंजिला सभा हो रही है चार जुन को नतीजा क्या होने जा रहा है ये साप दिखाई दे रहा है दिखता है कि नहीं दिखता है चार जुन क्या होने वाला है ये आज पूरा देश देख रहा है और इसलिए लोग कहते हैं चार जून चार सो पार चार जून जराब पूरी ताकत से आवा जाने चाहिए चार जून फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार शारी जून आकोयबार साथियों 2014 में मोदी आपके बीच एक उम्मीद लेकर आया था 2019 में मोदी जब आया तो एक बिश्वास लेकर आया और 2024 में आज जब मोदी असम की धर्ति पर आया है मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी अभी बोहाग बिहू के दिन बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र भी जारी किया है बीजेपी वो पार्टी है जो सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चलती है एंडिये सरकार की योजनाओं में कोई भेदभाव नहीं होता उनका लाब हर किसी को मिलता है अब एंडिये ने ठाना है कि देश के हर नागिरिक तक पहुँचकर जिस सुविधा का वो पात्र है वो सुविधा उसे दी जाएगी अगरे पांच वर्षों में गरिबों के लिए तीन करोड और नए मकान बनाए जाएंगे और बिना भेदभाव सबको मिलेंगे अगले पांच वर्षों तक आपको मुप्त राशान ऐसे ही मिलता रहेगा आप मुझे बताईए एंडिये सरकार की योजनाओं में आपको कहीं पर भी बेदभाव का सामना करना पड़ा है साथियों अब बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में एक और बड़ी गोशना की है जिसका लाप देश के हर घर को होगा और वो भी बीना भेदभाव के होगा आप जानते हैं हर परिवार में आजकल दादा, दादी, पीता, माता सत्तर साल के उपर के लोग परिवार में होते हैं और उनको कोई भी तकलीब हो तो परिवार के संतानों पर बोज पड़ता है बेटे के सारे प्लान बिगड़ जाते हैं अगर पीता, दादा, माता को कोई बिमारी आ जाए अगर बेटी की शादी का प्लान बना दिया है और अचानक पता चले कि पीता को बहुत गंबीर बिमारी आई है, माता को गंबीर बिमारी आई है तो बेटी की शादी का प्लान ही बिगड़ जाता है और इसलिए मोदी ने तै किया है कि आप जो मेरे भाई बहन है जो पता साल के होंगे, 40 साल के होंगे, 30 साल के होंगे, 60 साल के होंगे अपने भुजूर्ग माबाप की सेवा करते है हम मोदी ने तै किया है मोदी ने गारंटी दी है कि आपके परिवार में सत्तर साल की उपर के जितने भी भुजुर्ग है उनकी बिमारी उनकी इलाज की चिंता ये आपका बेटा मोदी करेगा इन भुजुर्गों को आईश्मान योजना के तहट पांच लाख रुपे तक के मुक्त इलाज की सुविधा मिलेगी वो भुजुर्ग गरीब हो मद्दंबर के हो गाउं के हो शहर के हो सेलरी केटेगरी में आते हो किसान परिवार के हो या फिर उच्चवर के हो इसमें भी बिना भेद भाव उनकी इलाज की चिंता मोदी करेगा और उससे आपके पैसे बचेंगे आप अपनी योजना के हिसाब से अपने परिवार के सपनों को पूरा कर पाएंगे इतना बड़ा काम ये मोदी करने वाला है मेरा भाषान आगे बढ़ाने से पहले अब बारा बजने में कुछी पल बाकी है आयोध्या में और पुरे देश में प्रभु राम के जनमोथ्षव प्रभु राम के स्वागत का बहुत बड़ा भियान चल रहा है बहुत बड़ा उत्षव चल रहा है हम भी उससे जुड़ना चाहते हैं बले हम आयोध्या नहीं पहुँच पाए हम यहां से प्रभु राम के जन्मोत्सों में जुड़ने के लिए अभी कुछी पल में वहाँ पर सूर्य तिलक होने वाला है आप भी अपना मोबाइल फोन निकाल करके उसकी फ्लेश लाइक चालू करके हम भी प्रभु राम को पढ़ाम करें उस सूर्य तिलक की तरह हम भी अपने मोबाइल का फ्लेश निकाल करके फ्लेश चालू करके सब लोग अपने मोबाइल का फ्लेश चालू करें सब लोग बले दिखाई नहीं देगा लेकिन आप करें प्रभु राम को सुर्य तिलग हो रहा है तब हमारे मुबाइल फोन से भी प्रभु राम को हम प्रणाब कर रहे हैं हम भी सुर्य तिलग में हमारे मुबाइल के किरन भेज रहे हैं मेरे साथ बोलिए जय स्री राम जय स्री राम जय जय स्री राम जै जै सिराम जै जै सिराम राम लक्ष्मन जान के जै बोलो हनमान के राम लक्ष्मन जान के राम लक्ष्मन जान के राम लक्ष्मन जान के राम लक्ष्मन जान के राम अनक्ष्मर जान की जये स्री राम जये स्री राम जये जये स्री राम जये जये स्री राम जये जये स्री राम जये जये स्री राम प्रभु राम के जर्वोत सब को हम सब ने यहां से उसमें सरीख होकर के आज जब सूर्य देवता स्वयाम प्रभु राम जी के जन्मदीन को मनाने के लिए अयोध्या की धर्ती पर किरण के रुपए उतर रहे है पूरे देश में एक नया माहोल है और ये प्रभु राम का बर्तडे 500 साल के बाद आया है जब वो अपने नीज घर में बर्तडे मनाने का सवभागे मिला है बले प्रभु राम चंदर की प्रभु राम चंदर की सियावर राम चंदर की सियावर राम अच्चन्र की साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोषणाय की है आपका बिजली बिल जीरो आए इसके लिए कमदाम पर सोलर पैनल दिये जाएंगे और उसके काराण आपका बिजली का बिल जीरो हो जाएगा अरे बिजली का बिल तो जीरे होगा आने वाले दिनों में जब आप इलेक्रिक वेहिकल खरीदेंगे स्कूटी हो स्कूटर हो गाडी हो तो सोलर वाली बिजली से उसका चार्जिंग भी होगा और आज ट्राविलिंग का जो खर्चा है ना पैट्रोल डीजल का जो खर्चा है वो भी जीरो हो जाएगा देश की करोड़ों बेहने आज स्वयम सहायता समू से जुड़ी है हमने लक्ष रखा है तीन करोड़ बेहनों को लखपती दीदी बनाएंगे गाउं गाउं में हमारी बेहने ड्रोन पाइलट बनेगी इन फैसलों का बहुत बड़ा लाप हमारे आसाम के लोगों के यहां के गरीब बन्चीत दलीत किसान पीडीत और चाय बागान के मद्दूरों को होगा साथियों जब किसानों की बात होती है तो यहां कोई खार भात को कैसे भूल सकता है यहां तो हर कोई जानता है खार खुआ असमीज इसलिए हमारी सरकार यहां के चावाल किसानों की खास चिंता करती है हमने खरीब की फसलों का MSP बढ़ाया है इससे यहां के लाखों किसानों को लाब हुआ है असम के किसानों को PM किसान सम्मान निजी के तहट 5400 करोड रुपे से जादा मिले हैं और अब BJP निजी योजना को जारी रखने का एलान किया है यानि असम के किसानों को PM किसान सम्मान निजी का पैसा मिलता रहेगा और वो भी बिना भेदभाव मिलता रहेगा साथियों आज पूरे देश में मोदी की गारंटी चल रही है और नौर्थिस्टों खुद ही मोदी की गारंटी का गवा है जिस नौर्थिस्ट को कॉंग्रेस ने सिरफ समस्याएं दी थी उसे BJP ने संभावनाव का स्रोध बना दिया है कॉंग्रेस ने अलगावबाद को खाद पानी दिया मोदी ने पुर्वत्तर को गले लगाने का काम किया मोदी ने शांती और सुरुच्छा के लिए प्रयास किये जो कॉंग्रेस के साथ वर्सों में नहीं हुआ वो मोदी ने दस वर्सों में करके दिखाया क्योंकि मेरे लिए आपके सपने ये मेरा संकल्प है आपके सपने ये मेरा संकल्प है और इसलिए हर पल आपके नाम हर पल देश के नाम हर पल आपके सपनों के नाम और इसलिए 24 by 7 24 by 7 for 2047 साथियों मोदी ने ही अपने मुस्लिम बेहनों को तीन तलाक की टेंशन से मुक्ती दिलाई हमने तीन तलाक की कूप्रथा के खिलाब कानून बनाया इसका फाइदा ना सिर्ब मुस्लिम बेहनों को मिला बलकि उनके परिवार को मिला पूरे परिवार को मिला माता को मिला पीता को मिला भाई को मिला तीन तलाक की वज़े से मुस्लिम बेटियों के साथ उनके परिवार की भी जिन्दगी तबाह हो रही थी इसका लाप असम की भी हमारी हज्जारों बेहनों को हुआ है साथियों असम का विकास इस बात का सबूत है कि जब नियत सही हो तो नतीजे भी सही आते है कॉंग्रेस पार्टी ने सियासी फायतों के लिए इस छेत्र को अपने में पंजे में फसा कर रखा था कॉंग्रेस के पंजे ने पुर्वोत्तर को इसलिए जकट रखा था ताकि उनके लिए ब्रस्टाचार और लूट के दरवाजे खुले रहे अब ये पंजाग खुल गया है तो असम्में सबक्या साथ सबका विकास का मंत्र लागू हुआ है साथियों अभी कुछी दून पहले मैंने असम्में देश की बहुत बड़ी सेमी कंड़क्टर फैसिलिटी का सिलान्याद किया है इस सेमी कंड़क्टर असम्मली और टेस्ट फैसिलिटी पर 27,000 करोड रुपिय से जाद्य का निवेश किया जाएगा आने वाले समय में अकेले इस विलिट से इस खेत्र के युवाओं के लिए 15,000 से जादा रोजगार के अउसर बनेंगे आने वाले समय में पुरी दुनिया में असम्म को सेमी कंड़क्टर सेक्टर के एक बड़े हैब के रुपे पहचान मिलेगी ये शुरुवात एकिहासिक है अब प्रत्यासित है इन ने इस चेत्र के विकास को एक नई शक्ति देने वाला है नौर्थ इसके नवजवानों को भविश्के भारत के हर्थ सेक्टर में नए अवसरों से जोड़ा जाए मेरे लिए सबसे बड़ी प्राक्विक्ता है और ये अवसर लगातार इसी तरह से बढ़ते रहेंगे ये मोधी की गारंटी है साथ यो असम आज केवल दूसरे राजों की बराबर ही नहीं कर रहा असम विकास के नए रिकॉर्ड बना रहा है जिस असम में सड़के नहीं होती थी वहाँ दस वर्ष में पतीस सो किलोमेटर नेश्टनल हाइवेज बने है दरांग उदलगुरे बारपेटा और कोकरा जार के लोगों के लिए अकेले इस छेत्र में ही करीब दो हजार करोड रुपे की सड़क परियोजनाव पर काम हो रहा है अदेश का सबसे बड़ा रीवर ब्रीज भूपेन हजेरिका सेतू असम में है अदेश का सबसे लंबा बोगी ब्रेल रोल ब्रीज असम में है अब गुहाटी में ही असम का अपना एम्स खोल चुका है इसके अलावा बार पेटा और कोकराजार में भी मेडिकल कॉलेज खोले हैं असम में पांच जिलों में कैंसर अस्पताल खोलने की योजना भी परकेजी से काम चल रहा है असम को छे नई इंजिनिरिंग कॉलेज की भी सोगात मिली है नौर्थ इसकी उर्जा जरूरत को पुरा करने के लिए 90,000 करोरपी की लागत से नौर्थ इस्ट गेस ग्रेड को तयार किया जा रहा है हाल ही में पी-म उर्जा गंगा योजना के तहत बरावनी गुहाटी पाइपलाइन को देश को समध्पित किया गया है भाईयो बेहनों ये केवल विकास के आकड़े नहीं है ये सब का प्रयास का उदारण है यहां कहा जाता है राईजे नक जोकारिले नौई बोई यानि यदि सब लोग मिलकर काम करें तो कठिन से कठिन काम आसान हो जाता है अज हम आगे बढ़ रहा है आप लोगों के प्रयास है साथ कि यहां से मानस नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्बू बहुत दूर नहीं है बीजेपी सरकार देश में टाइगर्स के संख्या हमारे कालखंड में बड़ी है और वन खेतर का भी विस्तार हुआ है कुछ समय पहले ही मैं काजरंगा नेशनल पार गया था और मैं देश का पहला प्रदानमत्री तो जो वहां रात को रुका था असम सरकार के इस सक्ति की वज़े से जब राइनो का शिकार बीते दिनों की बात बन रहा है असम के ये बायो डायर्फिटी यहां के बहुत बड़ी ताकत है बीजेपी ने अपने मैनिफेस्टों में संकल पर लिया है कि देश की हेरिटेज को ग्लोबल मैप पर ले जाएगी इसे ग्लोबल टूरिजम के भी असम आने की संभावना बड़ेगी असम में बड़ता टूरिजम या रोजगार के भी ज़्यादा से ज़्यादा मोके लेकर के आएगा साथ यों हम विकात भी और विरासत के मत पर चल रहे हैं हम बार पेटा को बोईकुन धाम मराकर नमन करते हैं इसी धर्ती ने स्रिमत संकर देव और मादो देव जैसे संत दी है इसलिए आज अगर काशी में विश्मनात धाम का निर्माण होता है तो असम में कामाख्या कोरिडोर की विराविकास भी किया जाता है बीजेपी सरकार की प्रयास होते असम के महान योद्धा लसित बोर्फुकन की 400 भी जैंती पुरे देश में मनाई और असम के गमोशा का ब्रान नेमेसर तो खूद आपका मोद्धी है लेकिन भाई यो भेनो कॉंग्रेस को देश की विरासत इससे भी दिक्कत है मैं असम के स्थानी ये परंपराव के कपड़ी पहन लेता हूँ तो कॉंग्रेस वाले मजाग उड़ाते हैं कॉंग्रेस को असम के लोगों की भावना होगी कोई परवा नहीं है साथ कि हमारे मुख मंत्री हमत अभीश्व सर्माजी असम के विकास के लिए इतनी महनत करते हैं कि हाँ कॉंग्रेस का स्कोपी खत्मा हो गया है कॉंग्रेस को दिया आपका वोट केंद्रबे सरकार नहीं बनाएगा बीजेफू को दिया आपका वोट विक्सित भारत बनाएगा इस बार बार पेटा से फणी भुषन चोदरी जी को कोकराजार से जोयनता बासुमतारी जी को और गोहाटी से बहन बीजूल कलिता मेधी जी को आपके वो रिकॉर्ड वोट से जिताना है साथ माई को वोटिंग के पिछले सारे रिकॉर्ड टूटेंगे ना सारे रिकॉर्ड टूटेंगे ना हर बूद जीतेंगे ना गर-गर जाएंगे मद्दान को जगाएंगे सुबे सुबे मद्दान कराएंगे अच्छा मेरा एक और काम है वो भी करना है आप गर-गर जाना और गर-गर जाकर के कहना के हमारे मोदी जी आये थे और मोदी जी ने परिवार के सब को प्रणाम पहुचाया है मेरा प्रणाम पहुचा देंगे मेरा प्रणाम पहुचा देंगे मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की जय स्री राम जय स्री राम जय जय स्री राम जै जै स्री राम बहुत बहुत धन्यवाद भारत मन्ता की धन्दे जोए आए खाम धन्दे जोए आए खाम धन्देग्छे नुशित गयाँ जोए आए खाम झाल झाल झाल